वहीं सुशासन के इन तीन सालों में खेल विभाग ने क्या अचीवमेंट्स हासिल किए हैं, इसको लेकर खेल मंत्री अशोक चांदना से हमारे संवाददाता दिनेश डांगी ने खास बातचीत की। रिपोर्ट देखिए।
राजस्थान सरकार के तीन साल पूरे होने पर आज हम खेल विभाग से जुड़ी उपलब्धियों पर बातचीत करेंगे। मेरे साथ है खेल मंत्री अशोक चांदना जी। आप क्या मानते हैं तीन साल में विभाग में बड़े काम किया हुआ, जैसे आउट ऑफ टर्म जाके स्पोर्ट्स प्लेयर को नौकरी दी गई?
देखिए, खेल विभाग में तो काफ़ी काम इस बार हुए हैं। आप देखिए, आउट ऑफ टर्न के तहत एक सौ बयासी खिलाड़ियों को नौकरी मिली। दो प्रतिशत के हमने रूल बदले, उसके तहत 200 से ऊपर खिलाड़ियों को नौकरी मिली। हमारे राजस्थान स्टेट गेम्स कराने वाला पहला प्रदेश बना। भारत में कोई भी प्रदेश स्टेट गेम्स नहीं करा पाया। नेशनल गेम्स तो होते हैं, लेकिन स्टेट गेम्स कोई प्रदेश करा नहीं कर पाया। अभी आप देख रहे हैं ग्रामीण खेल हो रहे हैं, उसमें 27 लाख पार्टिसिपेंट्स आए हैं और वो ऑर्गेनाइजेशन भी अपने आप में अद्भुत होगा। हम स्पोर्ट्स स्कूल शुरू करने वाले पहली प्रदेश सरकार है, हमारा एक बैच शुरू हो चुका है। तो अनेकों ऐसे काम जो आज तक कोई प्रदेश नहीं कर पाया है, वो राजस्थान सरकार ने इन तीन सालों में किया है खेलों में।
हरियाणा और पंजाब की तरह गांव गली से खिलाड़ी कब निकलेंगे, ऐसी कोई खेल नीति राजस्थान में बनाने की प्रयास है, किस तरह खिलाड़ियों को आगे और बढ़ावा मिले?
देखिए, खेल नीति में कुछ सुधार और करने की जरूरत है, लेकिन अभी जो खेल नीति वो भी पर्याप्त है कि गांव गली से खिलाड़ी आ सकते हैं और ज़्यादातर जो खिलाड़ी, जो अच्छे एथलीट्स आते हैं वो ग्रामीण परिवेश से ही आते हैं और आज भी जो खिलाड़ी आगे बढ़ रहे हैं वो ज़्यादा ग्रामीण परिवेश के ही बच्चे आगे बढ़ रहे हैं। स्ट्रक्चर की ज़रूर हमको और ज़रूरत है, लेकिन अब आप देखेंगे कि दो साल लगातार राजस्थान की कबड्डी टीम ने नेशनल मेडल मारा। कभी जब इससे पूर्व में नेशनल मेडल मारा तो एक खिलाड़ी राजस्थान का होता था और बाकी 10-11 खिलाड़ी आउट ऑफ स्टेट के होते थे। ये पहला ऐसे मेडल्स हैं दो जिसमें एक खिलाड़ी आउट ऑफ स्टेट का था और बाकी सारे 10-11 खिलाड़ी जो हैं वो स्टेट के थे। चौंतीस साल के बाद में राजस्थान की फुटबॉल टीम हाई लीग में पहुंची है, top eight teams in India. पैंतीस साल के बाद में साइकिलिंग राजस्थान ने ऑल ओवर की चैंपियनशिप पैंतीस साल के बाद में इंडिया में जीती है। हैंडबॉल का नेशनल मेडल है। तो अनेकों काम जो इस तीन सालों में माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में हमारा डिपार्टमेंट कर सका है, ये उसी का रिजल्ट है। अब आप देखेंगे अगले चार पांच साल में आप हरियाणा पंजाब की बराबरी कर रहे हैं, हमारी जॉब रूल्स तो हरियाणा पंजाब वाले भी मांग रहे हैं। हरियाणा पंजाब वाले कहते हैं कि राजस्थान जैसे रूल्स हमारे यहाँ पर भी अप्लाई होने चाहिए। छह से सात प्रदेश सरकारों ने हमारे ये जॉब रूल्स मंगाए हैं वहाँ इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए, शायद वहाँ भी जल्दी होगा। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि इस कार्यकाल में जो काम हुए हैं उसके तहत अगले चार पांच सालों में राजस्थान देश के सबसे अग्रणी प्रदेशों में होगा खेलों में।
ओलंपिक से लेकर नेशनल लेवल के गेम में पदक जीतने वालों के लिए भी आपने राशि बढ़ाई है।
ये मुख्यमंत्री जी का फैसला रहा और इतना बड़ा फैसला हरियाणा जैसे बड़े-बड़े प्रदेशों को टक्कर देने वाला, कहाँ पूर्व में ओलंपिक्स के गोल्ड मेडल को 50 लाख रुपए मिलते थे, उसको सीधा 3 करोड़ कर दिया, 6 गुना। सिल्वर मेडल को 30 लाख रुपए मिलते थे, उसको 2 करोड़ कर दिया। ब्रॉन्ज मेडल को 20 लाख रुपए मिलते थे, उसको 1 करोड़ कर दिया। तो 5 गुना से 6 गुना तक तीनों प्राइज मनी बढ़ा दी। और इस बार आप देखेंगे कि पैरा ओलंपिक्स में जो हमारे खिलाड़ी 5 मेडल जीत कर आए, कई बार हमारे खिलाड़ी अपनी प्राइज मनी के लिए कई कई साल तक चक्कर काटते रहते थे। वो फ्लाइट से जयपुर उतरे, उससे पहले हमने उनका पैसा 10 करोड़ रुपया प्राइज मनी जो था उनको दे दिया। ये भी राजस्थान में पहली बार हुआ है।
मुख्यमंत्री युवा संबल योजना के तहत आपने यूथ जो है बेरोजगार, उनका भी बेरोजगारी भत्ता बढ़ाया, विशेष योग्यजन का भी बढ़ाया, उसे आप किस तरह देखते हैं?
देखिए, बेरोजगारों के लिए ये तो ये बड़ी जीवनदायिनी योजना है। आ, हमारे कांग्रेस पार्टी के आ, आ, उसमें था, इलेक्शन मैनिफेस्टो में था, और मैनिफेस्टो के तहत ही आते ही माननीय मुख्यमंत्री जी ने इस योजना को लागू किया। और इस पे कई बार विधानसभा में विपक्ष के लोग भी सवाल उठाते हैं, तो उसका तो मुझे एक ही जवाब है कि बेरोजगार लोगों की अगर उनको इतनी चिंता थी तो 5 साल में उन्होंने जितना बेरोजगारों को भत्ता दिया उतना हम हर 3 महीने में दे रहे हैं। उनके 5 साल और हमारे 3 महीने बेरोजगारी भत्ते में, तब भी हमारे 3 महीने भारी पड़ते हैं। तो मैं समझता हूं कि इसमें अद्भुत काम हुआ है। और उनके समय में 1 लाख पर कैप था कि 1 लाख से ज़्यादा बेरोजगारों को भत्ता नहीं दिया जाएगा। मुख्यमंत्री जी ने आते उसको 1,60,000 किया, भत्ता तो बढ़ाया बढ़ाया, 600-700 से सीधा 3,000 3,500 किया, लेकिन कितने लोगों को मिलेगा उसकी भी मात्रा 1 लाख से बढ़ाकर 1,60,000 करी, और इस, और इस साल पिछले बजट में 2 लाख कर दी, तो अब 2 लाख तक बेरोजगारों को ये भत्ता मिलेगा, और भत्ता भी तीन साढ़े तीन की जगह चार और साढ़े चार हजार मिलेगा।
स्किल्स ट्रेनिंग प्रोग्राम से जुड़ा डिपार्टमेंट महकमा भी आपका पास है, उसको आप क्या उसकी उपलब्धियां मानते हैं?
देखिए, हमारे सरकार बनने से पहले केवल स्कूल के फॉलोआउट्स के लिए ही हमारे स्टेट स्कीम्स में प्रोग्राम्स थे। अभी हम लोगों ने कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी स्किलिंग प्रोग्राम जारी किए, और लेटली हम लोगों ने ग्रेजुएट पास आउट किए हुए, कॉलेज पास आउट किए हुए खिलाड़ियों के लिए भी अनेकों कोर्स बनाए हैं। तो कोई भी बेरोजगार, चाहे वो स्कूल फॉल आउट है, चाहे वो कॉलेज फॉल आउट है, चाहे वो कॉलेज पास आउट है, किसी भी कैटेगरी का आदमी है, उसको ट्रेनिंग का पूरा अधिकार है। और हमने ये नई योजनाओं के तहत, अ, सभी उम्र के बेरोजगारों के लिए ये सौगात आई है।
सर आखिरी सवाल है, आपने जिस तरह आउट ऑफ टर्न जाकर लोगों को नौकरी दी, यानी डे टू डे खुद आपने तनाव लेकर फाइल को ट्रैक किया, अब खेल मंत्री राजस्थान को खेल के सेक्टर में क्या योगदान चाहते हैं? आप चाहते हैं कि इन दो सालों में ये तो होना ही चाहिए जिसके लिए आप फिर तनाव लेंगे?
देखिए, बहुत बड़ा तनाव, हम वैसे हमको तनाव होता नहीं है, क्योंकि मुख्यमंत्री जी की एक आदत है।
ब्यूरोक्रेसी की एक अलग स्टाइल है।
नहीं नहीं, वो कोई बात नहीं, वो तो बड़े काम के लिए अपनी अपनी हर्डल्स होती हैं और उसकी आदत इंसान को डाल लेनी चाहिए। लेकिन मुख्यमंत्री जी का एक एटीट्यूड खेलों के प्रति मैंने देखा है कि आप सही बात सही तरीके से रख दो, फिर स्काई इज द लिमिट.
मतलब उसके ऊपर कोई कैप नहीं है कितना पैसा लगेगा, कैसे आयोजन होगा, क्या उसके ऊपर कोई कैप नहीं है। बट आपकी सही बात रखो और सही तरीके से रखो। आप देखिए ग्रामीण खेल का बजट कभी किसी राजस्थान सरकार ने आयोजन में 50 लाख तक खर्च नहीं किए, मुख्यमंत्री जी ने 40 करोड़ रुपए आयोजन में खर्च करने के लिए दे दिए कि जिस काम में आज तक 50 लाख नहीं लगा उसमें मुख्यमंत्री जी को प्रोग्राम समझ में आया और ग्रामीण इलाके के लाखों लोग इसमें 27 लाख लोग पार्टिसिपेट करेंगे, 40 करोड़ रुपए मुख्यमंत्री जी ने दे दिए। स्पोर्ट्स स्कूल की मंजूरी उन्होंने दे दी। तो खेलों के लिए मैं समझता हूं कि कोई कमी नहीं है और आने वाले दो सालों में खेल विभाग को, खेल प्रेमियों को, खिलाड़ियों को विश्वास दिलाना चाहता हूं वो काम जो रह गए हैं। और मैंने हाँ मैंने कहा एक काम के लिए हमको तकलीफ तो नहीं होगी लेकिन काम बहुत करना पड़ेगा। हमारी इच्छा है कि क्रीड़ा परिषद से डर, खेल डायरेक्टरेट बने, खेल विभाग बने, ताकि इसमें number of coaches, number of trainers, number of staff बहुत ज़्यादा हो जाए और सुचारू रूप से हमारी जो प्रेजेंटेशन है वो ब्लॉक स्तर तक भी जाए खेल विभाग की, इसके ऊपर हम लोग काम करेंगे।
तो खेल और खिलाड़ियों को लगातार सरकार बढ़ावा देती रहेगी और उनके विकास में कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगी और आगे भी किस तरह हम ज़्यादा से ज़्यादा मेडल जीतें इसके लिए एक्सपर्ट तैयार किए जाएंगे, ये कहना है खेल मंत्री अशोक चांदना का। कैमरा पर्सन तनुज शर्मा के साथ दिनेश डांगी, इंडिया न्यूज़, जयपुर।
और इसी के साथ फिलहाल के लिए बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहे India News Rajasthan के साथ।